दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एमएसएमई की पेमेंट को लेकर। 1 अप्रैल 2024 से एमएसएमई नियम जो है वो लागू होने जा रहा है और इस नियम के दौरान आपको 45 दिन के अंदर पेमेंट करनी होगी अपने सप्लायर को, अपने सेलर को या फिर अपने वेंडर को। किन किन लोगों पर यह नियम लागू होता है जिसके बारे में हम जानेंगे, किन लोगों को यह नियम लागू नहीं होगा इसके बारे में भी हम जानेंगे। 31 मार्च से पहले पहले आपको क्या तैयारी करके रख लेनी है ताकि 1 अप्रैल के बाद आपको इसका कोई भी नेगेटिव इंपैक्ट देखने को ना मिले। सरकार द्वारा इन नियमों में क्या लागू किया गया है 1 अप्रैल 2024 से, क्या ये एमएसएमई एक्ट जो है उसकी डेट बढ़ाई है एक साल के लिए, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। एग्रीमेंट हो गया या फिर अगर आप एक बायर है, परचेजर है, तो उस केस में 31 मार्च से पहले पहले आपको ऐसी क्या तैयारी करके रखनी है ताकि आप अपनी पेमेंट जो है वो टाइम से कर सके। आइए दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो लोग एमएसएमई के अंदर रजिस्टर है, जो लोग नहीं भी है, उन लोगों के लिए भी जानना ये जरूरी है कि आप अगर पेमेंट कर रहे हैं किसी को जो आपका सप्लायर है, क्या वो रजिस्टर है या नहीं है, उसे कैसे आपको चेक करना है, स्टेटस कैसे आपको जानना है कि सामने वाला जो सप्लायर है वो एमएसएमई में रजिस्टर है या नहीं है, जिसके बारे में भी हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग हमारे वीडियोस रेगुलरली मिलते रहे। आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को बिना देरी करते हुए। दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को और बात करते हैं एमएसएमई के बारे में, इसकी एप्लीकेबिलिटी के बारे में, किन लोगों को एमएसएमई एक्ट लागू नहीं होगा, सेक्शन 43 बी एच और सेक्शन 15 ऑफ एमएसएमई एक्ट क्या कहता है, जिसके बारे में आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाते हैं। फाइनेंशियल ईयर 23-24 में अगर आपने कोई गुड्स परचेज किया है या अगर आपने सर्विस ली है अपने वेंडर से, सप्लायर से, सेलर से, अगर कोई आपका डीलर है उससे अगर कोई माल परचेज किया या कोई सर्विस ली है, तो उस केस में आपको उन्हें पेमेंट करनी होगी 45 दिन के अंदर। ये 45 दिन की जो धारा है वो एमएसएमई एक्ट के अंदर दी गई है, सेक्शन 15 के अंदर। अब अगर आपका कोई एग्रीमेंट है तब उस केस में आपको 45 दिन देखने हैं, लेकिन अगर कोई भी एग्रीमेंट नहीं है तो उस केस में 45 दिन नहीं बल्कि आपको 15 दिन ही देखने होंगे। यानी 15 दिन के अंदर अंदर आपको पेमेंट करनी है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो उस केस में उस खर्चे का आपको डिडक्शन नहीं मिलेगा।
वो खर्चा आपकी इनकम में ऐड हो जाएगा और आपको उस पर टैक्स पे करना पड़ेगा। तो ध्यान रखिएगा 45 दिन का ड्यू डेट रखा गया है from the date of supply. जिस दिन से आपने सप्लाई की है उस दिन से 45 दिन देखना है। एग्रीमेंट है तो, अगर एग्रीमेंट नहीं है तो उस केस में 15 दिन देखना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि ऑब्जेक्शन निकल के आ जाता है, कोई भी माल सामान अगर आप परचेज करते हैं तो बायर द्वारा ऑब्जेक्शन निकल के आ जाता है, तो उस केस में डेट ऑफ सप्लाई आपको ऑब्जेक्शन जब क्लियर होगा उस दिन से देखनी है। और अगर कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है बायर द्वारा तो उस केस में date of supply actual date of delivery मानी जाएगी। ध्यान रखिएगा, अगर ऑब्जेक्शन आपका 15 दिन तक रहता है तो 15 दिन के बाद 45 दिन देखे जाएंगे। तो ये भी चीज जो है वो सेक्शन 15 के अंदर दी गई है। इसके अलावा बात करते हैं कि अगर आपको जो है स्टेटस जो है वो खुद का नहीं देखना है, यानी एमएसएमई एक्ट के अंदर आपको अपने सेलर, वेंडर, जो सप्लायर है, क्या वो रजिस्टर है या नहीं है, आपको यही जानना क्या आप उनके पास उद्यम रजिस्ट्रेशन है या नहीं है, क्या वो मैन्युफैक्चरर है, क्या वो ट्रेडर है, क्या वो सर्विस प्रोवाइडर है, मीडियम है, स्मॉल है या माइक्रो एंटरप्राइज है, ये जानना आपके लिए जरूरी है। क्योंकि कुछ कैटेगरी के ऐसे टैक्स पेयर, ऐसे जो सप्लायर हैं वो एग्जेम्प्टेड हैं, उन लोगों को पेमेंट करने की जल्दी आपको नहीं करनी है। 45 दिन का नियम किन पर लागू होगा, जिसके बारे में आपको एप्लीकेबिलिटी बताएंगे कि किन किन लोगों पर एप्लीकेबल है और किन लोगों पर एप्लीकेबल नहीं होगा। तो ध्यान रखिएगा 45 दिन के अंदर अंदर आपको पेमेंट कर देनी है। एक इंपॉर्टेंट बात हमको आपको यह भी बता दें कि जो पेमेंट है वो आपको फाइनेंशियल ईयर जिस साल आप करेंगे उस साल आपको खर्चा मिल जाएगा, यानी 31 मार्च आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। फाइनेंशियल ईयर 23-24 की अगर कोई भी पेमेंट ड्यू हो रही है 31 मार्च से पहले पहले तो वो आपको पे कर देनी है। अगर आप नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में करते हैं तो उस केस में आपको उस साल नहीं, यानी 23-24 को नहीं बल्कि 24-25 को आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। कुछ लोगों में भ्रांतियां हैं कि 1 अप्रैल से हमें यह नियम लागू होगा, यानी 1 अप्रैल के बाद जो भी बिल बनेगा उस पर हमें जो है 45 दिन के अंदर अंदर पेमेंट करना है। ऐसा नहीं है। अगर आपका 1 अप्रैल को बिल बनता है, 10 अप्रैल को बिल बनता है या 30 तारीख को बिल बनता है, इसका पेमेंट आप 31 मार्च 2025 तक कर सकते हैं, क्योंकि पूरे फाइनेंशियल ईयर में आप कभी भी अगर पेमेंट करेंगे तो उस केस में उस फाइनेंशियल ईयर में आपको डिडक्शन मिल जाएगा। जो 45 डेज का जो ड्यू डेट है वो एमएसएमई एक्ट में दी गई है, लेकिन पूरे फाइनेंशियल ईयर के अंदर अगर आप डिडक्शन क्लेम करना है, जिसके लिए 43 बी एच के अंदर कहा गया है, यानी 1 अप्रैल के बाद अगर आप कभी भी पेमेंट करते हैं 31 मार्च से पहले पहले कर देते हैं तो उस केस में आपको 24-25 में उसका खर्च का डिडक्शन मिल जाएगा। इसी तरह आपको फाइनेंशियल ईयर 23-24 में भी देखना है कि 31 मार्च से पहले अगर कोई ड्यू डेट निकल के आती है तो उस केस में आपको 31 मार्च से पहले पहले उसकी पेमेंट कर देनी है। यानी शॉर्ट एंड सिंपल, अगर आपकी जो डेट ऑफ सप्लाई आपको चेक करनी है कि आपकी डेट ऑफ सप्लाई क्या है, इस डेट ऑफ सप्लाई से आपको 45 दिन देखने हैं। अगर ये 45 दिन फॉलो हो रहे 31 मार्च से पहले तो उस केस में 31 मार्च तक आपको पेमेंट करनी है।
अगर ये 45 दिन फॉल हो रहे हैं इकतीस मार्च के बाद, यानी 15 अप्रैल को फॉल हो रहे हैं, 30 अप्रैल को फॉल हो रहे हैं, तो उस केस में आपको 30 अप्रैल से पहले पहले करनी है, अदरवाइज आपका डिडक्शन जो है उस साल नहीं मिलेगा, यानी जिस साल आप पे करेंगे ड्यू डेट के बाद उस साल आपको उसका खर्च का डिडक्शन मिल जाएगा। दोस्तों आइए अब बात करते हैं अप्लीकेबिलिटी के बारे में, एमएसएमई एक्ट किन को अप्लीकेबल होगा और नॉट अप्लीकेबिलिटी के बारे में, यानी किन लोगों को एमएसएमई एक्ट अप्लीकेबल नहीं होगा। आपको यह जानना है आपके सप्लायर, वेंडर या जो भी सेलर है या आपके जो डीलर है जिनसे आपने गुड्स परचेज किया है, सर्विस परचेज किया है, क्या वो एमएसएमई में रजिस्टर्ड है या नहीं है। अगर वो एमएसएमई में रजिस्टर्ड नहीं है तो उस केस में उन्हें पेमेंट करने की आपको कोई भी अभी आवश्यकता नहीं है। ध्यान रखिएगा 31 मार्च से पहले पहले जो लोग आपके सप्लायर वेंडर है अगर वो रजिस्टर्ड नहीं है तो उन्हें पेमेंट करने की जल्दी ना करें। अब बात करते हैं जो लोग रजिस्टर्ड है एमएसएमई एक्ट के अंदर, यानी उद्यम रजिस्ट्रेशन के अंदर, जिनके पास उद्यम रजिस्ट्रेशन है तो आपको उनसे डिक्लेरेशन ले लेना है या फिर आपको उनका उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर ले लेना है, जिसको आप उद्यम रजिस्ट्रेशन की वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, वेरीफाई आप कर सकते हैं उनका उद्यम नंबर डालकर कि वो कौन सी कैटेगरी में आते हैं, क्या वो स्मॉल में आते हैं, माइक्रो में आते हैं या मीडियम में आते हैं, क्या वो मैन्युफैक्चरर है, ट्रेडर है या फिर सर्विस प्रोवाइडर है। आइए अब जानते हैं किन लोगों को एमएसएमई एक्ट जो है वो अप्लीकेबल होगा। तो दोस्तों अगर आप एक मैन्युफैक्चरर है या फिर अगर आप एक सर्विस प्रोवाइडर है तभी उस केस में आपको एमएसएमई एक्ट जो है वो लागू होगा। यानी आपको देखना है आपके जो सप्लायर है, वेंडर है, वो मैन्युफैक्चरर होने चाहिए या फिर सर्विस प्रोवाइडर होने चाहिए। लेकिन दोस्तों उसमें भी आपको ध्यान रखना है कि उसमें भी तीन कैटेगरी दी गई है, माइक्रो, स्मॉल, मीडियम। तो जो भी माइक्रो स्मॉल हो गए उन लोगों पर ही एमएसएमई एक्ट लागू होगा। जो मीडियम एंटरप्राइज है, यानी जिन्होंने इन्वेस्टमेंट करके रखा है प्लांट एंड मशीनरी में 10 करोड़ रुपए से ज्यादा या उनका टर्नओवर 50 करोड़ से ज्यादा है, तो ऐसे केस में ऐसे मैन्युफैक्चरर जो है वो एमएसएमई के अंदर नहीं आते हैं, यानी ऐसे सेलर को आपको पेमेंट नहीं करनी है। अगर कोई ट्रेडर है, आपका सप्लायर ट्रेडर है, तो उस केस में उन्हें पेमेंट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ट्रेडर जो है एमएसएमई के अंदर नहीं आता है। इसके अलावा बात करते हैं सर्विस प्रोवाइडर है, तो सर्विस प्रोवाइडर में भी आपको यह ध्यान रख लेना है कि सर्विस प्रोवाइडर माइक्रो और स्मॉल होना चाहिए, तभी आपको उनको पेमेंट करनी है। तो दो चीज ध्यान रखिएगा, जो मैन्युफैक्चरर है, सर्विस प्रोवाइडर है और माइक्रो और स्मॉल होने चाहिए। जो भी मीडियम एंटरप्राइज है, जो भी ट्रेडर है, उन लोगों को एमएसएमई एक्ट लागू नहीं होता। इसके अलावा अगर आपका सेक्शन 44 एडी के अंदर प्रिजम्पटिव बेसिस पर अगर आप इनकम दिखा रहे हैं 6%, 8%, तो उस केस में आप पर एमएसएमई एक्ट लागू नहीं होता है। इसके अलावा अगर आपके जो सप्लायर वेंडर है जिनसे आप फिक्स असेट परचेज कर रहे हैं या कोई कैपिटल गुड्स परचेज कर रहे हैं, तो ऐसे सप्लायर को पेमेंट करने के लिए आपको जल्दी नहीं है, क्योंकि ऐसे सप्लायर एमएसएमई एक्ट के अंदर नहीं आते हैं। तो जो भी पेमेंट अगर आप कर रहे हैं कैपिटल गुड्स रिलेटेड, तो उन्हें जल्दी नहीं है, 45 दिन के अंदर आपको पेमेंट करना हो। 45 दिन का जो ड्यू डेट दी गई है वो सिर्फ एमएसएमई के लिए है, मैन्युफैक्चरर और सर्विस प्रोवाइडर जो माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइज से है। तो ध्यान रखिएगा, आपके लिए एप्लीकेबिलिटी तभी मानी जाएगी जब आपके सेलर, सप्लायर, वेंडर जो है वो मैन्युफैक्चरर या फिर आपके सर्विस प्रोवाइडर हो। इसके अलावा बात करते हैं, अगर आपके जो सप्लायर हैं उनको जो आप पेमेंट कर रहे हैं तो ध्यान रखिएगा जो सप्लायर है और आपका एग्रीमेंट होना चाहिए 45 दिन का या 45 दिन से ज्यादा। अगर आपने कोई भी एग्रीमेंट नहीं करवाया तो उसके इसमें 15 दिन ही देखे जाएंगे। दोस्तों आइए अब आपको हम बताते हैं एक्सेल शीट में कैसे आप अपने सप्लायर, वेंडर या आपके जो डीलर हैं उनके रिगार्डिंग आप कैसे डाटा मेंटेन कर सकते हैं, कितने दिन में आपको पेमेंट करनी है वो आपको कैसे पता होगा, कैसे वर्किंग कर सकते हैं, जिसके लिए आपको क्या करना होगा, एक एक्सेल लेनी होगी जिसके अंदर आपको अपने सभी सप्लायर के नाम रखने हैं जिसकी पेमेंट आउटस्टैंडिंग है, यानी जिसकी पेमेंट 31 मार्च के बाद होनी है, आउटस्टैंडिंग है 31 मार्च से पहले पहले जिनको पेमेंट आपको करनी है, तो उस केस में उनकी लिस्ट आप बना ले। जितने भी आपके सप्लायर है उनकी लिस्ट आपको बनानी है। ध्यान रखना है आपको सिर्फ सप्लायर की बनानी है, जिन जो आपके सप्लायर हैं यानी जिनको आपने माल बेचा है उनकी आपको लिस्ट नहीं बनानी। जिनसे माल आपने परचेज किया है, सर्विस परचेज करी है, सर्विस ली है, तो उन लोगों की ही लिस्ट आपको बनानी है। इस लिस्ट में आपको ध्यान रखना है सभी के सामने आपको उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है, ताकि आप उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर में जाके डायरेक्टली चेक कर सकते हैं कि क्या ये ट्रेडर है, मैन्युफैक्चरर है या सर्विस प्रोवाइडर है। तो आपको वो भी कैटेगरी लिख लेनी है क्या ये मैन्युफैक्चरर है, ट्रेडर है या सर्विस प्रोवाइडर है। इसके बाद जो अगली कैटेगरी आती है वो है माइक्रो मीडियम स्मॉल एंटरप्राइज, तो वो भी आपको चेक कर लेना, जो उनके उद्यम रजिस्ट्रेशन से आपको पता चल जाएगा। तो वो भी आपको इस एक्सेल शीट के अंदर डाल देना ताकि आपको यह पता चल जाए कि कौन से ऐसे जो सप्लायर है उन पर ही सिर्फ नियम लागू है, यानी उनको ही 45 दिन के अंदर आपको पेमेंट करना होगा। बाकी के जो सप्लायर है जो मैन्युफैक्चर नहीं है यानी ट्रेडर है या मीडियम एंटरप्राइज है, मैन्युफैक्चर तो है पर मीडियम एंटरप्राइज है, ऐसे सप्लायर को आपको अलग से रख देना है। अब ये जो सप्लायर है इसकी जो भी आउटस्टैंडिंग अमाउंट है वो आपको लिख देनी है और इसके बाद डेट ऑफ सप्लाई आपको लिख देनी है, किस दिन आपने माल उनसे परचेज किया है वो डेट ऑफ सप्लाई आपको लिख देनी है और इसके साथ आपको नंबर ऑफ डेज लिखने हैं 44 डेज। तो 44 डेज लिखिएगा, 45 दिन मत लिखिएगा क्योंकि ऑलरेडी आपकी डेट ऑफ सप्लाई का एक दिन कैलकुलेट कर लिया है। अब इसमें जो भी डेट आपकी निकल के आती है, चाहे वो फॉल होती है 31 मार्च से पहले या फॉल होती है 31 मार्च के बाद, यानी 15 अप्रैल को फॉल हो रही हो या फिर 30 अप्रैल को फॉल हो रही हो, तो उस केस में जो भी आपकी ड्यू डेट होगी उससे पहले पहले या उस दिन तक आपको पेमेंट करनी होगी। ये 45 दिन के अंदर जो है अगर आप पेमेंट कर देंगे तो उस केस में फाइनेंशियल ईयर 23-24 में आपको डिडक्शन मिल जाएगा। अगर इसके बाद अगर आप पेमेंट करते हैं तो उस केस में आपको फाइनेंशियल ईयर 24-25 में आपको डिडक्शन मिलेगा। यानी 20 अप्रैल की अगर ड्यू डेट है और आप 21 अप्रैल को पेमेंट कर रहे हैं तो उस केस में फाइनेंशियल ईयर 24-25 के अंदर आप इसका डिडक्शन ले सकते हैं। 23-24 के अंदर आपका इसके अंदर एडिशन होगा, इस पर आपको टैक्स देना पड़ जाएगा। आइए दोस्तों अब बात करते हैं रिवाइज क्लासिफिकेशन ऑफ एमएसएमई के बारे में। 1 जुलाई 2020 को नोटिफिकेशन जारी किया गया जिसके अंदर रिवाइज करी गई है इन्वेस्टमेंट आपको प्लांट एंड मशीनरी में कितना होना चाहिए, आपका टर्नओवर कितना होना चाहिए माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं माइक्रो के बारे में। तो आपका जो प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट है या इक्विपमेंट्स में जो भी इन्वेस्टमेंट आपका होगा वो एक करोड़ रुपए से ज्यादा नहीं होना चाहिए। टर्नओवर की बात करें तो पांच करोड़ से ज्यादा का आपका टर्नओवर नहीं होना चाहिए। बात करते हैं स्मॉल एंटरप्राइज की, तो उसके इसमें 10 करोड़ की लिमिट रखी गई है, 10 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए, यानी एक करोड़ से लेकर 10 करोड़ के अंदर आपका प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। और टर्नओवर की बात करें तो 50 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए, यानी 5 करोड़ से लेकर 50 करोड़ के अंदर आपका अगर टर्नओवर होगा तो उसके इसमें आप स्मॉल एंटरप्राइज माने जाएंगे। मीडियम एंटरप्राइज की बात करें तो उसके इसमें investment in plant and machinery 50 crore से ज्यादा नहीं होना चाहिए और टर्नओवर 250 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये क्लासिफिकेशन जो है वो रिवाइज किया गया है, जो 1 जुलाई 2020 से अप्लीकेबल होगा सभी एमएसएमई रजिस्टर्ड यूजर्स। दोस्तों अब आइए बात करते हैं, अगर आपने कोई एग्रीमेंट करवा रखा है, यानी 45 दिन से ज्यादा का अगर एग्रीमेंट करवाया है अपने सप्लायर के साथ, यानी आपने 90 दिन का करवाया मान के चलते हैं, लेकिन उसमें मैक्सिमम आपको 45 दिन ही अलाउ किए जाएंगे। अगर 45 दिन से कम का एग्रीमेंट है, 30 दिन का है, तो उस केस में 30 दिन ही आपको अलाउ किए जाएंगे। अगर कोई भी एग्रीमेंट आपने नहीं करवाया तो उस केस में 15 दिन देखे जाएंगे, यानी मैक्सिमम 15 दिन के अंदर आपको पेमेंट करनी होगी। अब जिन लोगों ने एग्रीमेंट नहीं करवाया उन लोगों के लिए एक सैंपल एग्रीमेंट हमने बनाकर रखा है, जिसके अंदर आप अपने सभी सप्लायर को यह एग्रीमेंट भेजकर उनसे ये डिक्लेरेशन मंगवा सकते हैं, जिसके लिए आपको उनके लेटर हेड पर जो है आपको लिखवाना होगा। क्या-क्या डिटेल लिखवानी होगी, सबसे पहले उनका लेटर हेड आ जाएगा जिसमें उनकी फर्म का यानी कंपनी का नाम आ जाएगा। इसके बाद उनका एड्रेस आ जाएगा, जीएसटी नंबर है तो वो भी आप डाल सकते हैं, टेलीफोन नंबर डाल सकते हैं और उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर है तो वो भी आप उधर डलवा सकते हैं। इसके बाद आपको जो है यहाँ पर सब्जेक्ट लाइन में लिखना होगा, डिक्लेरेशन दिया जाएगा कि आप एमएसएमई एक्ट के द्वारा पेमेंट करने के लिए तैयार हैं, तो ये डिक्लेरेशन आपको उनसे लेना है। इसके साथ आपको क्या-क्या डिटेल उसके अंदर लेटर में देनी होगी, यानी आपके सप्लायर को देनी होगी, या उनका रज-, उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर देना होगा। वो अगर मैन्युफैक्चरर ट्रेडर है वो यूनिट कौन सी है वो भी स्पेसिफाई कर दीजिए। इसके साथ वो कौन सी एंटरप्राइज है, माइक्रो है, स्मॉल है, तो वो भी वो यहाँ पर स्पेसिफाई कर दे उस लेटर के अंदर। और इसके साथ वो एग्री करे कि वो 45 दिन की पेमेंट के लिए तैयार है, यानी 45 दिन के अंदर वो पेमेंट एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है। यानी इसके साथ ये जो लेटर है वो आप उनको भेज सकते हैं, जिसके अंदर अगर वो ट्रेडर है तो ये अप्लीकेबल उनके पर नहीं होगा, अगर वो मीडियम एंटरप्राइज है तो भी ये डिक्लेरेशन उन पर अप्लीकेबल नहीं होगा। और उनके साइन और सिग्नेचर के साथ ये डिक्लेरेशन उनसे मंगवा ले। ये डिक्लेरेशन, ये सैंपल एग्रीमेंट अगर आप सभी से मंगवा लेते हैं सप्लायर से, तो, तो उस केस में आपके पास ये डॉक्यूमेंट रहेगा जिसके अंदर आप 45 दिन तक उसको पेमेंट कर सकते हैं। अगर ऐसा कोई भी एग्रीमेंट नहीं होगा तो उस केस में आपको 15 दिन के अंदर अंदर पेमेंट करना होगा। आइए अब आपको ये चेक करना है जो भी उद्यम रजिस्ट्रेशन नंबर आपके सप्लाई डीलर द्वारा दिया गया है इसको वेरीफाई करके चेक कर लेना है और ये जान लेना है क्या वो रजिस्टर है मैन्युफैक्चरर है, ट्रेडर है या सर्विस प्रोवाइडर है, या फिर आप ये भी चेक कर सकते हैं माइक्रो, स्मॉल या मीडियम एंटरप्राइज है, जिसके लिए आपको उद्यम रजिस्ट्रेशन की वेबसाइट पर जाना होगा और ऊपर जाकर आपको वेरीफाई उद्यम रजिस्ट्रेशन क्लिक करके वहां पर उन नंबर को डालकर आप ओटीपी डालकर जो है चेक कर सकते हैं कि उनका उद्यम नंबर जो है वो क्या स्टेटस दिखा रहा है, जिसके थ्रू आप उन्हें पेमेंट कर सकते हैं। अगर वो ट्रेडिंग में दिखा रहा है तो उसके इसमें आपको उन्हें पेमेंट नहीं करनी है। अगर वो मीडियम एंटरप्राइज दिखा रहा है, मैन्युफैक्चरर है या सर्विस प्रोवाइडर है तो भी आपको उनको पेमेंट नहीं करनी है। इसके अलावा अगर वो माइक्रो स्मॉल है, मैन्युफैक्चरर है, सर्विस प्रोवाइडर है, तब आपको उनको 45 दिन के अंदर पेमेंट कर देनी है। तो स्टेटस जो है वो आप उद्यम रजिस्ट्रेशन की वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं।
आइए
दोस्तों बात करते हैं सरकार द्वारा इसकी एक साल की ड्यू डेट जो है वो बढ़ाने की बात की जा रही है, यानी 1 अप्रैल 2024 से जो एमएसएमई एक्ट लागू होगा वो आपके लिए 1 अप्रैल 2025 से लागू होगा, जिसके लिए अभी तक फिलहाल सीबीडीटी द्वारा कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया, कोई भी प्रेस रिलीज जारी नहीं की गई है, जिससे यह कंफर्म हो कि जो एमएसएमई एक्ट है वो अभी लागू नहीं होगा। तो आपको इसमें ध्यान नहीं रखना है, जब लागू होगा, जब नोटिफिकेशन आएगा, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। फिलहाल अभी आपको 45 दिन के अंदर पेमेंट करनी होगी, यह नियम आपके लिए लागू है। अभी अभी सरकार द्वारा कोई भी ऐसी रिलैक्सेशन नहीं दी गई। तो दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो के अंदर हमने Udyam related, MSME act related, 43 B H related सभी डिटेल जानकारी आपको यहां पर दी है, किनको आपको पेमेंट करना है, किनको आपको पेमेंट नहीं करना, क्लासिफिकेशन इसमें क्या है, कैसे आपको एक्सेल शीट मेंटेन करनी है, डिक्लेरेशन एग्रीमेंट कैसे आपको करवाना है, स्टेटस कैसे आपको चेक करना है, इसके साथ आपको कैसे रजिस्ट्रेशन लेना है, इसकी पूरी कंप्लीट जानकारी आपको इसी वीडियो के अंदर दी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि ये नॉलेज और लोगों तक पहुंच सके। आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया, इसके अलावा भी अगर आपके कोई डाउट है, क्वेरी है, तो नीचे कमेंट करके आप हमें बोल सकते हैं। आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं, धन्यवाद।